दोस्तो हम अंजाने में बहुत सारी छोटी छोटी गलतियां कर देते हैं ये गलतियां कब और कहां हमारी value कम कर देती है हमें खुद पता नहीं चलता इन गलतियों में हमारी ज्यादा बोलने की आदत सबसे ज्यादा हमारी life पर impact डालती है दोस्तो ये जानलो ज्यादा वही बोलता है जिसका मन अशांत होता है अशांत मन होने के कारण हम कहां क्या बोल देते हैं हमें पता नहीं चलता अशांत मन सिर्फ मौन से ही शांत हो सकता है और एक बार आप मौन की ताकत समझ गए तो समझ लो सारी दुनिया आपकी मूठी में हो जाएगी दोस्तो भगवान गौतम बुद्ध को जब बोध प्राप्त हुआ तो कहा जाता है कि वे एक सप्ताह तक मौन रहे उन्होंने एक भी शब्द नहीं बोला पौराणिक कथाएं कहती हैं कि सभी देवता चिंता में पड़ गए उनसे बोलने की आचना की मौन समाप्त होने पर वे बोले जो जानते हैं वे मेरे कहने के बिना भी जानते हैं और जो नहीं जानते वे मेरे कहने पर भी नहीं जानेंगे जिन्होंने जीवन का अमृत ही नहीं चखा उनसे बात करना व्यर्थ है इसलिए मैंने मौन धारण किया था जो बहुत ही आत्मिये और व्यक्तिगत हो उसे कैसे व्यक्त किया जा सकता है देवताओं ने उनसे कहा जो आप कह रहे हैं वह सत्य है परंतून के बारे में सोचें जिनको पूरी तरह से बोध भी नहीं हुआ है और पूरी तरह से अज्ञानी भी नहीं है उनके लिए आपके थोड़े से शब्द भी प्रेणा दायक होंगे तब आपके द्वारा बोला गया हर शब्द मौन का सरजन करेगा बुध के शब्द निश्चित ही मौन का सरजन करते हैं क्योंकि बुध मौन की प्रतिमूर्ती है मौन जीवन का स्रोथ है जब लोग क्रोधित होते हैं तो पहले वे चिलाते हैं और फिर मौन हो जाते है जब कोई दुखी होता है तब वह भी मौन की शरण में जाता है जब कोई ज्यानी होता है तब भी वहाँ पर मौन होता है शुरुआत से ही बुद्ध ने संतुष्ट जीवन का निर्वाह किया हर सुख सुविधा किसी भी समय उनकी इच्छानुसार उनके सामने हाजिर हो जाती थी एक दिन उन्होंने कहा कि मुझे बाहर जाकर ये देखना है कि दुनिया क्या है जब उन्होंने एक बीमार, एक वृद्ध और एक मृत व्यक्ती को देखा तो उन्होंने जीवन के बारे में विचार करना शुरू किया ये द्रिश्य ये ग्यान देने में परियाप्त थे कि जीवन में दुख है बुद्ध ने अकेले सत्य की तलाश शुरू की इसके लिए उन्होंने अपना महल, पत्नी और बेटे को छोड़ दिया उन्होंने वह सब कुछ किया जो लोगोंने उन्हें बताया इसके बाद ही विचार सत्य जान पाए पहला सत्य है कि दुनिया में दुख है जीवन में सिर्फ दो संभावनाएं है पहली यह कि अपने आसपास के संसार में औरों के दुख के अनुभव को देखकर समझ जाना दूसरी यह कि स्वयम उसका अनुभव करके समझना कि संसार दुख है दूसरा सत्य यह है कि दुख के लिए कोई कारण होता है आप बिना किसी कारण सुखी रह सकते हैं परन्तु दुख का कोई कारण अवश्य होता है तीसरा, सबसे महत्वपूर्ण सत्य यह है कि दूख का निवारन संभव है चौथा, सत्य यह है कि दूख से बाहर निकलने के लिए एक पत है उस समय इतनी अधिक सम्रिद्ध थी कि बुद्ध ने अपने मुख्य शिश्यों को भिक्षा का पात्र पकड़ा दिया और उनसे भिक्षा मांगने को कहा उन्होंने राजाओं के शाही वस्तर उतरवा कर उनके हाथ में भिक्षा का कटोरा दे दिया यह इसलिए नहीं था कि उन्हें भोजन की आवश्यक्ता थी परंतु वे उन्हें कुछ होने से कुछ नहीं होने के पाठ की सीख देना चाहते थे यह बताना चाहते थे कि आप कुछ नहीं है आप इस विश्व में निरर्थक हैं जब उस समय के राजाओं और घ्यानियों को भिक्षा मांगने को कहा गया तो वे करुणा की मूर्ती बन गए अपने सच्चे स्वभाव को देखें कि वह क्या है वह शांती करुणा प्रेम, मित्रता और आनंद है मौन में इन सब का उदय होता है दुख, पच्चतावे और कष्ट को मौन निगल लेता है और आनंद करुणा और प्रेम को जन्म देता है तो दोस्तों, अब वीडियो में भगवान गौतम बुद्ध की एक ऐसी कहानी को सूनो जो हमारे मन को शांत करके मौन की ताकत का एहसास करवाएगी एक बार एक लड़का गौतम बुद्ध के पास जाकर कहता है मेरे जीवन में बहुत अशांती है कृपा करके आप मेरा मार्ग दर्शन कीजिए जिससे कि मैं इस अशांती से छुटकारा पा सकूँ गौतम बुद्ध लड़के से जीवन की अशांती का कारण पूछते है लड़का उत्तर देता है अत्यधिक विचारों के कारण मेरे भीतर बहुत सारे विचार आते है जिससे मेरा मन अशांत रहता है बुद्ध मुस्कुराते हुए कहते है उपर आकाश की ओर देखो और बताओ कि तुम्हें सूर्य दिख रहा है लड़का उपर देखता है और कहता है धूप दिख रहा है बुद्ध से पूछते हैं कि अगर तुम लगातार धूप में खड़े रहोगे तब क्या होगा वह कहता है मुझे अत्यधिक गर्मी लगेगी और शरीर में बैच्शैनी होगी बुद्ध लड़के से कहते हैं कि अगर धूप में खड़े रहने से तुम्हें गर्मी लगती है तो इसमें दोश किसका है सूर्य के ताप का या तुम्हारा लड़का कुछ सोचने के बाद कहता है इसका जवाब आप भी बताईए बुद्ध कहते हैं सूर्य का काम है ताप देना और ताप का काम है गर्मी लगना ऐसे में तो दोश तुम्हारा ही है कि तुम धूप में जाकर खड़े हुए जिससे कि तुम्हें गर्मी लगी तुम्हें अगर शीतलता चाहिए तो तुम्हें छाव में रहना होगा ठीक इसी तरह चंचल मन का भी स्वभाव होता है विचारों और भावनाओं को जागरित करना विचार क्षणभर के लिए होते हैं लेकिन विचार से पैदा हुई भावनाओं देर तक ठिकी रहती है लेकिन यह तुम्हें निर्णई लेना है कि तुम्हें विचार और भावनाओं के साथ चलना है या अलग दिशा बनानी है बुद्ध कहते हैं, मन को शांत करने के लिए तन के आयाम पर काम करना सबसे आसान तरीका है शरीर के स्तर पर हमारी करमेंद्रियां और ग्यानिंद्रियां है करमेंद्रियां, कर्म और ग्यानिंद्रिया ग्यान से जुड़ी होती है इस से हम अपनी समवेदन शीलता को बढ़ा सकते हैं यानि हम जो भी काम करें उसे आनंद के साथ करें मन के आयाम से हटकर तन के आयाम पर जाने से ही तुम्हारा चित्त शांत होगा। ऐसा करने से तुम मन के आयाम से हटकर शरीर के आयाम पर आ जाओगे। ठीक उसी तरह जैसे तुम धूप से हटकर छाव में आ सकते थे। मन के आयाम से हटने पर तुम्हारी जाग रूखता तन पर आ जाएगी, जब तुम तन के आयाम पर काम करोगे, तब तुम्हारा चित्त शांत होगा, इसलिए हर काम को तन के आयाम पर करने से मनस्वत शांत हो जाता है, लड़का बुद्ध से कहता है, अपने भीतर के सुर को कैसे सुने, बुद्ध कहते हैं, किसी शांत स्थान पर जहां शांती हो तब अपनी आखें बंद करो और मन के भीतर चल रहे शोर से हटकर भीतर के सुर को सुनने की कोशिश करो। सुर निरंतर चलता रहता है, लेकिन बाहर के शोर के कारण तुम अपने मन के भीतर चल रहे सुर को नहीं सुन पाते हो, जब तुम अपने दोनों कानों को अपने हाथों से बंद कर दोगे, तब ही मन के सुर को सुन पाओगे, इस तरह तुम मन की अशांती से दूर हो जाओग के कारण ही होते हैं, हम चुप रहना नहीं चाहते हैं, हमेशा सुना देना चाहते हैं, लेकिन व्यर्थ का बोलना उर्जा का नश्ट होना है, इसलिए जितने भी बुद्धत्व, साध्धु और संथ हुए, वे एकांत की ओर गए, क्योंकि उन्हें अधिक बोलना ना पड़े और अधिक सुनना ना पड़े, महावीर ने बारह वर्ष और महात्मा बुद्ध ने दस वर्ष मौन रहने के बाद ज्यान प्राप्त किया, महर्शी रमन और चानक के भी मौन के उपा सकते, लेकिन आप इस संसार में रहकर भी एकांत रह सकते हैं, इसके लिए आपको अपन नहीं रह सकते, हमेशा कुछ न कुछ बोलते ही रहते हैं, और आपके बोलने के कारण ही आधे से ज्यादा दुख निर्मित होते हैं, परिवार में कलह कलेश का कारण भी हमारा बोलना ही होता है, आप जितनी भूख उतना भोजन खाते हैं, जितनी जरूरत उतना कारे करते ह लेकिन क्या आपने इस बारे में कभी सोचा है कि आप कितना बोलते हैं, क्या आप उतना ही बोलते हैं, जितनी आवश्यकता है या अनावश्यक ही सारे दिन बोलते हैं, इस बारे में कभी अकेले बैठ कर जरूर सोचिए, कि आज आपने दिन भर में कितना बोला, क्या बोला, और सबसे जरूर की क्यों बोला, इन में से कितनी बातें जरूरी थी और कितनी अनावश्यक, मनुष्य की प्रवर्टी ऐसी है कि वह अपने मन में चल रही बातों को दूसरों को सुनाना चाहता है और दूसरा भी आपके साथ ठीक वही काम करता है। ये बाते किसी अन्य या तीसरे व्यक्ती से संबंधित हो, तो सुनने सुनाने का काम और भी दिल्चस्पी से होता है। आप फिर जब कभी भी बैठते हैं, तो इन ही बातों को फिर से दोहराया जाएगा, और फिर से इन ही बातों पर विचार करेंगे। ये सुनने सुनाने का माहौल जीवन भर चलता रहता है, और इस तरह से आप खो देते हैं अपना समय, अपना जीवन, अपनी सोच, समझ और वो कीमती पल जिसमें जिया जा सकता है, और जिसमें आनंद प्राप्त किया जा सकता है। इसलिए इस सुनने-सुनाने के माहौल से बाहर निकलें। दोस्तो उमिध है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और कॉमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।